Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आ गए हम आज फिर से एक नया वीडियो लेकर। तो इस वीडियो को जानने से पहले हम आपको बता दें कि हमारा चैनल यानी कि Magnet Brains आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रयासरत रहता है, इसीलिए हमारे चैनल पर आपको जितने भी वीडियोस मिलते हैं वो हंड्रेड परसेंट फ्री प्रोवाइड कराए जाते हैं। किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, state board, Hindi medium, English medium, olympiad, NTSE, जितने भी आप जहाँ के भी वीडियो देखना चाहेंगे ये हंड्रेड परसेंट फ्री होते। हमारा चैनल आपसे इन सब वीडियो के लिए कभी भी किसी भी पेमेंट की मांग नहीं रखता है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसीलिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। आते हैं आज के चैनल पर, आज सॉरी आज के वीडियो पर। तो आज का जो वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है हमारी class tenth Hindi course A की जो बुक है हमारी हिंदी की पूरक पुस्तिका, जो दूसरी पुस्तिका है हमारी जिसमें कहानियां हैं, Kritika भाग दो, उसका अध्याय है चार, एही ठैया झूला झूलनी हेरानी हो रामा। तो पहले तो इसका मतलब हम आपको बता दें, इसी जगह पर यानी एही ठैया इसी जगह पे, ये झूलनी, झूलनी का मतलब नथ, नथ से है जो कान लेडीज जो हैं अपने नाक में पहनती हैं गोल सी रिंग टाइप की, वो नथ से हेरानी मतलब खो गई, हो रामा हे भगवान, इसी जगह पर मेरी जो नथ है वो खो गई हे भगवान। तो ये इसका अर्थ है। तो ये जो पाठ लिखा है ये शिव प्रसाद रुद्र जी ने हमारे सामने रखा है। ये कहानी के माध्यम से उन्होंने नाचने गाने वालों का जो समाज है, जैसे आजकल हम लोग के पास एंटरटेनमेंट के बहुत सारे तरीके हैं, मगर पहले जो है लोगों के पास नहीं होता था। तो पहले बहुत ज़्यादा नाच गाना वगैरह होता था, तो मंडलियाँ चलती थी इसकी, इनका पूरा एक समाज हुआ करता था। आज भी है, लेकिन आज इतनी उन लोगों को इतना बुरे समय से गुजरना पड़ रहा है क्योंकि उन लोगों के पास जो एक हुनर था वो अब नहीं, वो हुनर तो है लेकिन उसको देखने वाले लोग अब बहुत कम रह गए हैं। तो उस समाज को हमारे सामने रखा है उन्होंने। साथ ही उस समाज ने जो है किस तरीके से ये हमारे स्वाधीनता संग्राम में भाग लिया, ये भी उन्होंने हमको बताया है। तो चलिए इस कहानी को पढ़ते हैं और जानते हैं। <clears throat> एही ठैया झूलनी हेरानी हो रामा पाठ के लेखक शिव प्रसाद मिश्र रुद्र हैं। इस पाठ के माध्यम से लेखक ने ये गाने बजाने वाले समाज के देश के प्रति असीम प्रेम, विदेशी शासन के प्रति क्षोभ और पराधीनता की जंजीरों को उतार फेंकने की तीव्र लालसा का वर्णन किया है कि कैसे ये समाज भी स्वतंत्रता के आंदोलन में भाग लिया और कितना ज़्यादा उनको भी अंग्रेज़ों के प्रति नफरत थी, ये चीज़ भी प्रदर्शित की है। एक गांव में दुलारी नाम की नाच गाने का पेशा करने वाली स्त्री रहती थी, मतलब उसका जो काम था वो था नाचना और गाना।
दुलारी का शरीर पहलवानों की तरह कसरती था, मतलब कसरती का मतलब कसा हुआ था एकदम बढ़िया सा। वह मराठी महिलाओं की तरह धोती लपेट कर कसरत करने के बाद प्याज और हरी मिर्च के साथ चने खाती थी। तो किस तरीके से वो कसरत करती थी ताकि उसका शरीर, क्योंकि भाई नाचना गाना है तो मराठी औरत जैसे नहीं पहनती है जो साड़ी, उस तरीके से पहन के वो कसरत किया करती थी। वह दुक्कड़ नामक बाजे पर गीत गाने के लिए प्रसिद्ध थी। उसके कजली गायन का सब लोग सम्मान करते थे। तो ध्यान रखिएगा वो कैसा, कौन सा गायन गाती थी, कजली गायन। और किस पर गाती थी, दुक्कड़ नाम के जो एक बाजा होता है उस पर वो गाया करती थी। गाने में ही सवाल जवाब करने में वो बहुत कुशल थी, यानी कि गाने के माध्यम से सवाल करना या कोई उससे सवाल पूछे तो जवाब देना, ये उसकी महारत थी। एक बार खोजवा दल की तरफ से गीतों के सवाल जवाब करते हुए दुलारी की मुलाकात टुन्नू नाम के एक ब्राह्मण लड़के से हुई। अब ये क्या होता है खोजवा, ये जो खोजवा दल होता है, पहले क्या होता था, लोगों को सेनाओं में भर्ती करने के लिए अंग्रेजी सरकार जो है या जो बाकी जो है वो जगह-जगह पर प्रोग्राम किया करते थे और वहाँ पर जो है सांस्कृतिक कार्यक्रम करते थे, कुछ प्ले करते थे, नाटक करते थे। तो वो लोग क्या होते थे, खोजवा दल, यानी कि लोगों को खोज रहे होते थे वो। तो वो उनके साथ जो है सवाल जवाब करने के लिए वो भी गई। तो वहीं पर उसको मुलाकात एक ब्राह्मण नाम के लड़के, ब्राह्मण लड़के टुन्नू से उसकी मुलाकात हुई। बजरही, बजरडीहा वालों की तरफ से मधुर कंठ में टुन्नू ने उनके साथ पहली बार सवा, सवाल जवाब किया। तो ये भी एक समाज है बजरडीहा की तरफ से टुन्नू सवाल जवाब कर रहा था और उधर से जो है दुलारी जो है वो सवाल जवाब, ऐसे दोनों के बीच चल रहा था। मुकाबले में टुन्नू के मुंह से दुलारी की तारीफ सुनकर सुंदर के मालिक फेकू सरदार ने टुन्नू पर लाठी से वार किया। अब जो था वो खोजवा, जो ये सम, जो दुलारी थी ये किसके अंडर में काम करती थी, ये करती थी फेकू सरदार के अंडर में काम करती थी। तो इसने जो है ना टुन्नू से जब इतना ज़्यादा उसको लगाव देखा तो टुन्नू उसको फे, फेकू सरदार को बहुत गुस्सा आ गया और उसने टुन्नू की पिटाई कर दी थी। दुलारी ने टुन्नू को उस मार से बचाया था। दुलारी तब अपने प्रति उसके प्रेम को अनुभव किया था। दुलारी के घर आकर भी टुन्नू चुप रहता था। वहां उसको बचा लिया मार से। समझ तो गई थी कि टुन्नू उसको चाहता है, लेकिन वो अपने साथ उसे वहां पर ले आई। कभी प्रेम को प्रकट नहीं करता था, चुपचाप रहता था। उसके मन में जो प्रेम है वो कभी भी उसने दुलारी के सामने प्रकट नहीं किया। होली के एक दिन पहले टुन्नू दुलारी के घर आया। उसने खादी आश्रम की बुनी साड़ी दुलारी को दी। दुलारी ने उसे बहुत डांटा और साड़ी फेंक दी। टुन्नू अपमानित होकर रोने लगा। उसके आंसू दुलारी के द्वारा फेंकी गई साड़ी पर टपकने लगे।
उसने अपना प्रेम पहली बार प्रकट किया था और कहा कि उसका मन रूप और उम्र की सीमा में नहीं बंधा है। टुन्नू के जाने के बाद दुलारी ने साड़ी पर पड़े आंसुओं के धब्बों को चूम लिया। दुलारी छह महीने पहले टुन्नू से मिली थी। ये उसने अपनी ढलती उम्र में प्रेम को पहली बार इतने करीब से महसूस किया था। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि टुन्नू जब भी वहां पे आया था एकदम चुप था, कभी उस किसी से बात नहीं किया और वो दुलारी को पसंद करता था। इजहार का, इस चीज़ का इजहार भी उसने दुलारी से कभी नहीं किया। फिर होली से एक दिन पहले की बात थी, तो वो एक खादी की साड़ी लेकर आया और उसने जो है वो दुलारी को एज अ गिफ्ट दी और जब इस इस तरह से गिफ्ट दिया तो उसको बड़ा गुस्सा आ गया। वो समझने लगा कि इसको शारीरिक आकर्षण हो रहा है, इसलिए दुलारी को बहुत गुस्सा आया और उसने गुस्से में साड़ी फेंक दी। उतना अपमान हुआ टुन्नू का कि वो रोने लगा और उसके आंसू, उसको काजल लगाता था तो उसके काजल से बहते हुए आंसू उसकी साड़ी पे गिरे। तो उसको उसने ये बताया कि मेरा प्रेम जो है वो उम्र की सीमा से कहीं बड़ा है, मतलब कि रूप भी उसके लिए मायने नहीं रखता, उम्र भी मायने नहीं रखता, वो आत्मा से प्यार करता है। ये चीज़ वो कह के वो वहाँ से चला जाता है। जब वो चला जाता है तब दुलारी को एहसास होता है कि ये सच्चा प्रेम था, ये शारीरिक आकर्षण नहीं था। तो इतना अब भाई वो काफ़ी ढलती उम्र में आ गई थी, इतनी यंग भी नहीं थी। <clears throat> तो अब उसको पहली बार एहसास हुआ कि प्रेम क्या होता है, क्योंकि अभी तक जितने भी उसको मिले हमेशा उसके शारीरिक आकर्षण में बंध कर ही उसके पास आते थे, लेकिन इस बार जो टुन्नू का प्यार था वो आत्मा का प्यार था, सच्चा प्यार था। इस चीज़ का एहसास बहुत देर बाद हुआ। जब टुन्नू चला गया तो वो साड़ी उठाती है और जहाँ उसके आंसू गिरे थे उस जगह को वो चूम लेती है। टुन्नू की लाई साड़ी को उसने अपने कपड़ों में सबसे नीचे रख लिया। टुन्नू और अपने प्रेम को आत्मा का प्रेम समझते हुए भी दुलारी चिंतित थी। तो अब उस साड़ी को जो टुन्नू लाया था उसने बड़ा संभाल के अपने पास रख लिया। तो वो थोड़ा परेशान भी थी कि भाई इस तरीके का प्यार, इतना उम्र गैप, सब कुछ, तो वो थोड़ा परेशान तो होती है। लेकिन उसी समय फेकू सरदार धोतियों का बंडल लेकर दुलारी की कोठरी में आया। फेकू सरदार ने उसे तीज पर बनारसी साड़ी दिलाने का वादा किया। जब दुलारी और फेकू सरदार बातचीत कर रहे थे उसी समय उसकी गली में से विदेशी वस्त्रों की होली जलाने वाली टोली निकली। चार लोगों ने एक चादर पकड़ रखी थी जिसमें लोग धोती, कमीज, कुर्ता, धोती आदि डाल रहे थे। दुलारी ने भी फेकू सरदार का दिया मैनचेस्टर तथा लंकाशायर की मिलों की बनी बारीक सूत की मखमली किनारे वाली धोतियों का बंडल फैली चादर में डाल दिया। अधिकतर लोग जलाने के लिए पुराने कपड़े फेंक रहे थे, लेकिन यहाँ तो उसने नई साड़ियों का बंडल फेंक दिया था। अब क्या हुआ, वो चला जाता है टुन्नू।
इधर जो है वो साड़ी उठाकर संभाल के रख लेती है और उतने में फेकू सरदार आ जाता है। अब उसने बोला था कि तीज में मैं तुम्हारे लिए बढ़िया नई साड़ी लाऊँगा, तो वो पूरा नई साड़ियों का बंडल लेके चला था, खूब सारी साड़ियाँ बंडल, और वो महंगी भी थी, मैनचेस्टर और लंकाशायर की किनारी बढ़िया साड़ी थी अच्छी। तो उसी समय जो है भाई क्या कहते हैं, विदेशी को त्यागने के लिए, यानी कि विदेशी वस्त्रों को त्यागने के लिए, सामान को त्यागने के लिए जो है पूरा स्वतंत्रता आंदोलन का चल रहा होता है, तो वहाँ पे सब लोग चादर पकड़े होते हैं और सब उसमें पुराने कपड़े वगैरह डाल रहे होते हैं जो विदेशी होते हैं। अब यहाँ पे उसने क्या किया, पूरी नई साड़ी का बंडल ऊपर से फेंक दिया। सब पुराने फेंक रहे थे और इधर दुलारी ने उसे फेंकू सरदार का लाया पूरा नई साड़ियों का बंडल वहां पर फेंक दिया। दुलारी की खिड़की से नया बंडल फेंकने पर सबकी नजर उस तरफ उठ गई। जुलूस के पीछे चल रही खुफिया पुलिस के रिपोर्टर अली सगीर ने भी दुलारी को देख लिया। दुलारी ने फेंकू सरदार को उसकी किसी बात पर झाड़ू से पीट कर घर से बाहर निकाल दिया। जैसे ही फेंकू दुलारी के घर से निकला, उसे पुलिस रिपोर्टर मिल गया, जिसे देखकर वह झेप गया। अब क्या हुआ, जब नई साड़ी देखी तो सबकी निगाह खिड़की पे चली गई, भाई ये नई साड़ी का बंडल कहाँ से आया। देखा तो ये पूरे उसके पीछे एक अंग्रेजी सरकार का रिपोर्टर भी चल रहा था, अली सगीर, उसने देख लिया। अब उधर क्या हुआ, इधर जब उसने नई साड़ियों का बंडल फेंक दिया तो दोनों में भाई झगड़ा हो जाता है, फेंकू सरदार और दुलारी में। तो दुलारी तो भैया बहुत ज़बर, उसने जो है फेंकू सरदार को झाड़ू से पीट पीट के निकाल दिया। जब वो उधर से वहां से निकला तो अली सगीर से जब उसका आमना सामना होता है तो फेंकू सरदार झेप जाता है, क्योंकि भाई वो भी अपने आप को समाज में एक प्रतिष्ठित आदमी समझता था और इस तरीके से एक नाचने गाने वाली पीट दे तो भाई तो सबके लिए शर्मिंदगी की बात होती है। दुलारी के आंगन में रहने वाली सभी स्त्रियां इकट्ठा हो जाती हैं, सभी मिलकर दुलारी को शांत करती हैं। सब इस बात से हैरान थी कि फेंकू सरदार ने दुलारी पर अपना सब कुछ न्यौछावर कर रखा था, फिर आज उसने उसे क्यों मारा। अब जो वो अकेले तो रहती नहीं थी, बहुत सारी नाचने गाने वाली वहां पे रहती थी, तो वो इतना गुस्से में थी कि सभी शांत करते हैं, लेकिन सभी आश्चर्य में होते हैं कि आखिर दुलारी ने फेंकू सरदार को इतना क्यों अपमानित किया, क्योंकि फेंकू सरदार उसको हर एक चीज लाकर देता था, सब कुछ उसके लिए करता था। दुलारी कहती है कि यदि फेंकू ने उसे रानी बनाकर रखा था तो उसने भी अपनी इज्जत, अपना सम्मान उसके नाम कर दिया था। तो खाली में ऐसे वो रानी बना के वो अपनी इज्जत उसने उसको दे रखी थी, पूरा सम्मान फेंकू सरदार को उसने दे रखा था। एक नारी के सम्मान की कीमत कुछ नहीं है। सभी स्त्रियां बैठी बातें कर रही थी कि झींगुर ने आकर बताया कि टिन्नू महाराज टुन्नू महाराज को गोरे सिपाहियों ने मार दिया। अब क्या आंगन में ये सभी औरतें बैठे बात कर रही होती है, छोटा सा लड़का वहां काम करने वाला होता है झिंगुर, वो आता है और बोलता है कि टुन्नू को जो है अंग्रेजी सिपाहियों ने मार डाला।
और वे लोग लाश उठाकर भी ले गए हैं। टुन्नू के मारे जाने का समाचार सुनकर दुलारी की आंखों में अविरल आंसुओं की धारा। अब भाई उसको भी उससे प्यार हो गया था, तो अब जैसे ही वो सुनती है तो वो भी रोने लगती है। उसकी पड़ोसी ने भी दुलारी का हाल देखकर हैरान थी। उसने टुन्नू की दी साधारण खद्दर की धोती पहन ली। वह झींगुर से टिन्नू की शहीदी स्थल का पता पूछकर वहां जाने के लिए घर से बाहर निकली। ही घर से बाहर निकलते ही थाने के मुंशी और फेकू सरदार ने उसे थाने चलकर अमन सभा में समारोह में गाने के लिए कहा। अब क्या झींगुर आके बताता है तो वो बहुत रोने लगती है। अब सब लोग देख के हैरान कि टुन्नू के रोने पर टुन्नू और दुलारी के बीच जो कुछ हुआ वहां पे जो मौजूद स्त्रियां थी वो नहीं जानती थी, और दुलारी के इतने रोने पे वो सभी हैरान हो जाती हैं कि आखिर क्या बात है। तो वो अपने कमरे में जाती है और टुन्नू ने जो खादी की साड़ी दी थी वो पहन लेती है। फिर झुंगुर से पूछती है कि किस जगह पर उसको मारा, तो वो वहां जाने के लिए निकलती है, लेकिन जैसे ही निकलती है तो बाहर फेकू सरदार और पुलिस चौकी का जो सिपाही होता है वो बोलता है कि वहाँ एक अमन सभा होने वाली है, उसको सभा, उस समारोह में तुमको गाना है, चलो। तुरंत वहां पे वहां पर चलने के लिए बोलते हैं। अच्छा, ये वही स्थल होता है जहां पर वही समारोह होना है जहां पर टुन्नू को मारा गया था। प्रधान संवाददाता ने शर्मा जी की लाई हुई रिपोर्ट को मेज पे पटकते हुए डांटा और अखबार की रिपोर्टरी छोड़कर चाय की दुकान खोलने के लिए कहा। उनके द्वारा लाई गई रिपोर्ट में उसने अलिफ लैला की कहानी कहते हैं, जिसे प्रकाशित करना वह उचित नहीं समझते। इस पर संपादक ने शर्मा जी की रिपोर्ट पढ़ने के लिए कहा। अब क्या होता है, ये जो कहानी सारी ये जो थी ये एक जगह लिखी हुई थी, तो वो पढ़ी जा रही थी। ये कौन पढ़ रहा था? संपादक महोदय, अखबार के संपादक महोदय इसको पढ़ रहे थे, वो पढ़ रहे थे। इतना होने के बाद कि भाई वो लड़का मर गया और क्या कहते हैं दुलारी वहां पे जाने के लिए निकली और मगर वहां समारोह, इतने पे वो कहानी जो है वो बंद कर देते हैं। कहते हैं ये फालतू की कहानी, इसमें अलिफ लैला की कहानी है, इसको हम छाप नहीं सकते अखबार में। और शर्मा जी की लिखी हुई इस रिपोर्ट को वो छापने से मना कर देते हैं। शर्मा जी ने अपनी रिपोर्ट का शीर्षक एही ठैया झूलनी हो रामा रखा था। तो शर्मा जी ने क्या रखा था अपनी ही उस रिपोर्ट का, जिस रिपोर्ट को संपादक पढ़ रहे थे और जिसे अभी तक हम कहानी में सुन रहे थे, ये सारी कहानी के माध्यम से संपादक महोदय पढ़ रहे थे, ध्यान रखिएगा। तो अब क्या होता है, उनकी रिपोर्ट के अनुसार कल 6 अप्रैल को नेताओं की अपील पर नगर में पूर्ण हड़ताल रखी, यानी कि 6 अप्रैल को कल रखी थी, ध्यान रखिएगा थी। खोमचे वाले भी हड़ताल पे थे। सुबह से ही विदेशी वस्त्रों का संग्रह करके उनकी होली जलाने के जुलूस निकल रहे थे। जो वो जो साड़ी जहां पर दुलारी ने फेंकी थी, तो ये विदेशी वस्त्रों की होली जलनी थी। ये होली से एक दिन पहले की बात थी, दूसरे दिन होली था, ध्यान रखिए 6 अप्रैल को होली थी। होली से एक दिन जिस दिन होली का दहन होता है उस दिन विदेशी कपड़ों की होलिका जलनी थी, जिसी में दुलारी ने अपनी पूरी साड़ियों का बंडल फेंका था।
उनके साथ प्रसिद्ध कजली गायक टुन्नुक भी था। अब यहाँ पर ये जो जुलूस निकल रहा था जहां पर विदेशी कपड़ों की होली जलाने के लिए कपड़े इकट्ठा किए जा रहे थे, इसी जुलूस में टुन्नू भी था। भाई वो जो दुलारी ने फेंका था वही जब जुलूस आगे बढ़ा तो उसमें टुन्नू भी शामिल हो गया था। जुलूस टाउन हॉल पहुंचकर समाप्त हो जाता है। कहाँ ये लोग लेकर जाते हैं जुलूस, जहां इनको होलिका जलानी थी वो था टाउन हॉल पे। सब जाने लगे तो पुलिस के जमादार अली सगीर ने टुन्नू को गालियां दी। अब क्या होता है, जो अली सगीर था वो बहुत ही बुरी तरीके से टुन्नू को गालियां देता है। टुन्नू के प्रतिवाद करने पे उसे जमादार ने बूट से ठोकर मारी, यानी कि जब वो गुस्सा, भाई गालियां में गुस्सा आ गया, उसने जब उस चीज का रिएक्शन किया तो पुलिस वाले ने उसको खूब जोर से ठोकर मारी, जिससे उसकी पसली में चोट लग गई। जो रिब्स होती हैं, चेस्ट रिब्स, उनमें उसको चोट लग गई। वह गिर पड़ा और उसके मुंह से खून निकल पड़ा। गोरे सैनिकों ने उसे उठाकर गाड़ी में डालकर अस्पताल ले जाने के स्थान पर वरुणा में प्रभावित कर, प्रवाहित कर दिया, जिसे संवाददाता ने देख लिया। तो अब जो रिपोर्टर था उसने ये चीज देख ली कि भाई वो उसको हॉस्पिटल ले जाना था, लेकिन उस व्यक्ति को उठाया और ले जाके नदी में फेंक दिया। इस टुन्नू का दुलारी नाम की गौन हारिन से संबंध था, दुलारी से इसका संबंध था। कल शाम अमन सभा द्वारा टाउन हॉल में आयोजित समारोह में जहां जनता का एक भी प्रतिनिधि उपस्थित नहीं था, दुलारी को नचाया गवाया गया। फिर टाउन हॉल जहां पे उसको मारा गया था उसी जगह पर अमन सभा होनी थी, जहां पर दुलारी को नाचना और गाना था। टुन्नू की मृत्यु से दुलारी बहुत उदास थी। उसने खद्दर की साधारण धोती पहन रखी थी। वह उस स्थान पर गाना नहीं चाहती थी जहां आठ घंटे पहले उसके प्रेमी की हत्या कर दी गई थी। उसको उसी जगह गाने के लिए बोला गया जहां आठ घंटे पहले उसके प्रेमी यानी कि टुन्नू को मारा गया था। वो वहां से चली तो थी, लेकिन वहां पे उसके बाद रिपोर्टर वाली खबर आ गई थी। लेकिन कहाँ हो तो उसके आगे कहानी बढ़ती है कि उसको उसी जगह पर गाना पड़ा जहां पर टुन्नू को मारा गया था। फिर भी कुख्यात जमादार अली सगीर के कहने पर उसे दर्द भरे स्वर में एही ठैया झूलनी हेरानी हो रामा कासों में पूछूं गाया। जिस स्थान पर टुन्नू गिरा था उधर ही नजर जमाए हुए गाती रही। मतलब उसको दर्द था, उसी जगह पे उसको परफॉर्म करना था और उसको प्रेशर था अली सगीर का कि जो है वो तुम्हें गाना ही है, तो वो वहाँ पर इसी गाने को गाती है, एही ठैया झूलनी हेरानी हो रामा का, कासों में पूछूं, यानी कि मेरी जो झूलनी खो गई है इसी जगह पर खोई है, मैं किससे पूछूं। और उसी जगह पे उसकी नजरें थी जहां पे टुन्नू चोट खाकर गिरा था।
गाते गाते उसकी आंखों में आंसू बह निकले, मानो टुन्नू की लाश को वरुणा में फेंकने से पानी जो बूंदे छिलकी छिटकी थी वे अब दुलारी की आंखों से बह निकली। संपादक महोदय एक और रिपोर्ट तो सत्य लगी, परंतु इसे छापने में असमर्थ थे। तो अब ये पूरी आधी रिपोर्ट उन्होंने पढ़ी, आधी बाद में पढ़ी कि किस तरीके से वो रो रही होती है। वो कहते हैं कि भाई ये सही तो है, सच है, लेकिन इसे हम छाप नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई अंग्रेजी सरकार के खिलाफ हम इतना बड़ा सबूत लेकर अगर हम व्यक्त करके रिपोर्ट व्यक्त कर, करेंगे तो हम पर आरोप लग सकता है, हमारा प्रेस बंद हो सकता है। तो ये इस वजह से वो इस रिपोर्ट को छापने से मना कर देते हैं। तो ये पूरी कहानी थी, ये हमारा पाठ था, हमने पढ़ लिया। अब इसी पाठ पर कुछ प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या एक है, टुन्नू की उपेक्षा करने वाली दुलारी के मन में उसके प्रति कोमल भावनाएं कैसे पैदा हो गई? वो हम उसको बहुत डांटती है, डांट के भगा देती है, उसकी उपेक्षा करती है, मगर दुलारी के मन में उसके लिए प्यार पैदा कैसे हो गया, कैसे उसके अंदर वो भावनाएं पैदा हो गई, ये आपको लिखना है। टुन्नू और दुलारी की प्रथम मुलाकात खोजवा बाजार में गायन के समय हुई थी। उसी समय उसने टुन्नू के हृदय की दुर्बलता का अनुभव पहली बार मुला, पहली मुलाकात में ही कर लिया था कि टुन्नू उसे पसंद कर रहा है, ये चीज़ उसे पहली मुलाकात में ही आभास हो गया था दुलारी को। परंतु उसे भावना की लहर मानकर वह टुन्नू की उपेक्षा करती रही कि भाई अभी नौजवान खून है, भावनाएं हैं, तो वो इसलिए उसको नजरअंदाज करती रही। होली के त्योहार पर जिस भाव ने टुन्नू से उसे उपहार दिया, उससे दुलारी ने समझ लिया कि उसके शरीर के प्रति ये टुन्नू के मन में कोई लोभ नहीं है, मतलब उसे शारीरिक आकर्षण नहीं है। उसकी आसक्ति के कारण शरीर नहीं आत्मा है, यानी कि वो उसके शारीरिक रूप से आकर्षित नहीं है, वो उसकी आत्मा से आकर्षित है, यानी कि एक सच्चा प्रेमी है। वह अनुभव कर चुकी थी कि उसके हृदय में किसी कोने पर टुन्नू विराजमान है। इस तरह उसके मन में टुन्नू के प्रति कोमल भावनाएं पैदा हो गई। टुन्नू के मन में तो दुलारी थी, ये चीज उसको पता चल गया था, लेकिन दुलारी के मन में भी उस दिन होली से एक दिन पहले टुन्नू का विराजमान होना स्वाभाविक था, क्योंकि वो अपने प्यार का इजहार करने आता है और उस इजहार से उस चीज को उसे मालूम पड़ता है कि ये एक सच्चा प्रेम है। तो इस समय उसके मन में टुन्नू के लिए भावनाएं पैदा हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होली के दिन देश के दीवाने अपनी होली किस तरह मनाना चाहते थे, उनके इस कार्य में दुलारी ने किस तरह सहयोग किया? तो होली के ओ, किस तरीके से मनाना चाहते थे, वो करना चाह रहे थे विदेशी कपड़ों का होलिका दहन, इसलिए वो जगह-जगह से जो है विदेशी कपड़ों को एकत्र कर रहे थे। और दुलारी ने इसमें कैसे सहयोग किया, उसने पूरी की पूरी विदेशी साड़ियों की नई साड़ियों का गट्ठर जो है वो जलाने के लिए दे दिया था। तो कैसे लिखते हैं, होली के दिन देश के दीवाने अपनी होली कुछ अलग ही ढंग से मनाना चाह रहे थे। इस दिन वे सवेरे से ही जुलूस निकालकर जलाने के लिए विदेशी वस्त्रों का संग्रह करते फिर रहे थे।
वे दल बनाकर घूमते हुए भारत जननी तेरी जय तेरी जय हो का गायन करते हुए लोगों को उत्साहित कर रहे थे और लोग अपने कुर्ते, कमीज, टोपी, धोती आदि दे रहे थे। दुलारी ने भी देश के दीवानों की पुकार सुनकर खिड़की खोली और मैनचेस्टर तथा लंकाशायर की मिलों से की बनी साड़ियों का नया बंडल फेंक कर अपना योगदान दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार करने का आह्वान करने वाला दल क्या देखकर चकित रह गया था? अब जो दल निकला था विदेशी कपड़ों को मांग रहा था होली जलाने के लिए, उसने क्या देखा कि सभी लोग तो अपने पुराने कपड़े फेंक रहे थे, लेकिन दुलारी की खिड़की से जो है वो नई साड़ियों का बंडल गिरा था। तो ये देखकर सभी बहुत दंग रह गए थे, भाई सब पुराने फेंक रहे थे और इधर से नए कपड़े मिले थे। तो क्या है, विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार का आह्वान करने वाले दल के सदस्यों द्वारा उठाई गई चादर पर लोग अपनी धोती, साड़ी, कमीज, कुर्ता, टोपी आदि डाल रहे थे, परंतु जब दुलारी के बारीक सूत की मखमली किनारे वाली नई कोरी धोतियों का बंडल फेंका तो चादर संभालने वाले व्यक्ति चकित रह गए, क्योंकि अब तक जिन वस्त्रों का संग्रह हुआ था वे फटे पुराने थे, जबकि नए बंडल की धोतियों की तह भी नहीं खुली थी। तो जो बं-, जो अभी तक कपड़े पड़े थे वो सभी पुराने फटे हुए थे, लेकिन यहाँ पर क्या था, नई साड़ियां थी और इनकी तो अभी तह भी नहीं खोली गई थी, वो जैसी फैक्ट्री से निकल के आई थी वो जस की तस जलाने के लिए फेंक दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, सहायक संपादक ने अपनी रिपोर्ट में टुन्नू की मौत का उल्लेख किस तरह से किया था? जो हमारे सहायक संपादक थे जिन्होंने रिपोर्ट तैयार करी थी, उसमें टुन्नू को जो मार दिया गया था इसको उन्होंने किस तरीके से व्यक्त किया था ये बताना है। सहायक संपादक ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि विदेशी वस्त्रों का संग्रह करने वाला जुलूस टाउन हॉल आकर विघटित हो गया, मतलब बट गया था। जब पुलिस जमादार ने टुन्नू को पकड़ा और गालियां दी, जिसका टुन्नू ने प्रतिवाद किया, यानी कि उसका उन्होंने उत्तर दिया। जमादार ने उसे बूट की ठोकर मारी जो पसली में जा लगी, बूट यानी कि पैर से, जूतों से चोट ठोकर मारी। इससे टुन्नू के मुंह में चुल्लू भर खून निकला। पास ही खड़े गोरे सैनिकों की गाड़ी ने टुन्नू को लाद लिया गया, लाद लिया गया और अस्पताल ले जाने के नाम पर रात्रि 8 बजे वरुणा में प्रवाहित कर दिया गया। उसको वहां से वो गाड़ी में लाद के लेके जाते हैं कि ले जाकर जो है इसे हम अस्पताल ले जाएंगे, लेकिन उसे कहाँ फेंक देते हैं, उसे नदी में फेंक देते हैं। तो इस तरीके से वो हम जो है पूरा जो सहायक संपादक थे उन्होंने रिपोर्ट तैयार करी थी टुन्नू के मरने की।
तो यहाँ पर हमारा ये पार्ट था, ये कुछ प्रश्न थे, आपको अच्छी तरह समझ में आ चुका होगा कि किस तरीके से कहानी बहुत लंबी है, यहाँ पे हमने शॉर्ट में समझाई है, लेकिन इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं पहले करा चुकी हूँ, तो उसे आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो ये जो one shot revision है ना हमारे, ये सिर्फ हिंदी में ही नहीं है, आपके सभी सब्जेक्ट्स के लिए one shot revision आ रहे हैं। तो अब इन वन शॉट को हम देखेंगे कैसे, उसके लिए आपको सिंपल क्रोम पे जाना है, मैग्नेट ब्रेन टाइप करेंगे, आप ऐप के थ्रू भी एंटर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप जैसे ही आएंगे मैग्नेट ब्रेन पे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पर नीचे की साइड में सीबीएसई इंग्लिश मीडियम लिखा होगा। जैसे आप इसे क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, देखिए one shot revision. आप इस one shot revision को जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें one shot revision अवेलेबल है। आप देख रहे हो seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth. तो अब आपको अपनी क्लास देखनी है, आपकी क्लास क्या है, टेंथ। यहाँ पे वॉच now लिखा है ना, बस आपको ये वॉच now click करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने क्लास टेंथ के one shot revision की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। देखेंगे आप इसमें ये सभी सब्जेक्ट्स हैं, physics, chemistry, bio, maths, information technology, history, civics, geography, economics, English, English, Hindi, Sanskrit, Sanskrit. तो देखिए सभी कुछ दिया है। तो आप कोई भी वीडियो दे सकते हैं। मान लीजिए आप सपोज आपको हिंदी में ही देखना है, तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पे Hindi full chapter one shot revision आप यहाँ पे क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्या होगा, बुक वाइज आपकी बुक्स है ना कई सारी, तो आपकी बुक्स आ जाएंगी। फिर बुक के बाद ही आपका क्या हो जाएगा, उसमें आगे आप उसको क्लिक करोगे तो आपके चैप्टर्स आ जाएंगे। तो जो भी बुक पढ़नी है, जो भी चैप्टर देखने हैं, उसे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको करना क्या, आपको सिर्फ अपना ये वीडियो देखना है, रिवीजन कंप्लीट करना है, क्योंकि भाई एग्जाम आने वाले हैं, टेस्ट होने वाले हैं, तो रिवीजन हो जाएगा हमारा। रिवीजन जैसे ही कंप्लीट आपका हो जाता है तो आप निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि कहीं पर भी आपका टेस्ट या एग्जाम हो आप इसे फटाफट दे सकते हैं। हमारा चैनल बहुत कोशिश करता है कि आपकी पढ़ाई में किसी तरह की बाधा ना हो, इसीलिए हमारे चैनल पे आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है। इसके लिए हम आपसे कोई भी पेमेंट नहीं लेते हैं। साथ ही यहाँ जितना भी कंटेंट है ये टोटली अरेंज्ड है, यानी कि आप देखेंगे class wise, subject wise, book wise, chapter wise, topic wise हर एक चीज़ टोटली अरेंज है कि एक टॉपिक पढ़ने के बाद दूसरा आपको इधर उधर खोजना नहीं पड़ता। तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.